मैं चितवत हूँ तो ही को, तू चितवत कचु और, लानत ऐसे चित पर एक चित दूइट हो और, सद्गुरु कहते हैं, मैं चितवत हूँ तो ही को, मैं तेरी तरफ देखता हूँ, ऐशे से, और तू चितवत कचु और, तुम, तुम्हारा मन कहीं और लगा है, तुम कहीं और देखने पर लगे हुए हो, लानत, लानत है, धिकार है, लानत अरबी का शब्द है, ऐसे चित पर, ऐसे चित को धिकार है, जो दिखावा करता है, कि मैं हाँ गुरू जी, हाँ गुरू जी, मैं आपके साथ हूँ, और उस दिल में, संसार की खोईशें भरी हुई है, लानत है ऐसे चित को, जो दो जगहों पर लगा हुआ है, अभी स्री रमे सहब जी कह रहे थे, कबीर सहब ने कितना साहस दिया, कोई एक कबीर की बात नहीं है, कि एक कबीर भर ने सहस दिया, एक बड़ी लंबी परंपरा रही है आदमी के साथ, हर समय, हर समाज में, हर देशकाल में कुछ ऐसे लोग हुए हैं, उनके नाम अलग-अलग हैं, लेकिन उन लोगों ने बड़ी मिहनत किया, और शायद उनहीं सब की मिहनत का ये परडाम है, कि आज हमें थोड़ा-थोड़ा कुछ दिखता है, पुस्तकों से जीवन नहीं चलता, गुरू से चलता है, कोई पुस्तकों के अधार पर जीवन जीना चाहे, तो हो सकता है, उसमें कुछ कमिया रह जाएं, लेकिन जो अपने गुरू के साथ रह करके जीते हैं, गुरू को देख करके जीते हैं, हम पुस्तकों से उतना नहीं सीख पाते हैं, जितना हम एक जीवित व्यक्ति के साथ रह करके सीख पाते हैं, आदिमी तो बहुत बेहतर हैं ना, पेड़ पौधे तो कम बेहतर माने जाएंगे, मैं छोटी सी बात कहूँ, छोटा उदारन दूँ, एक बेल होती है, बेल उसे कहते हैं, जिसकी रीड़ नहीं होती है, उसमें हड़ी नहीं होती है, वो लचीली होती है, वो कॉमल होती है, बेल को अगर आप उचे चढ़ाना चाहें, तो अपने बल पर बेल नहीं चढ़ सकती है, हाँ, उसको किसी पेड़ का सहारा मिल जाए, या कोई सूखा लकड़ी का कोई हिस्सा ही लगा हो, या लोहा हो, सिड़ी हो, कुछ भी हो, उसको लपेड दो उसमें, बस वो बेल उसी के सहारे चढ़ते चढ़ते उपर तक पहुँच जाएगी, मैं बेल को देखता हूँ, तो मुझे लगता है, बेल कोई चाहे जिन्दा पेड़ पे लपेड़ दो, या कि लोहे की लकड़ी या तो लोहे पर या कि सिड़ी पर, किसी पर भी, वो बेल उपर चढ़ जाएगी एक दिन, आदमी को एक बहुत बड़ी हाँ गुरु दे दो, एक बहुत बड़ी हाँ सिधान दे दो, लेकिन आदमी ज़रूरी नहीं कि आदमी उपर चढ़ पाए, बेल में तो कोई जान नहीं है, कोई जीवन नहीं है, लोग कहेंगे लेकिन फिर भी बेल छट पर चढ़ जाती है और आदमी इतना होश यार इतना कुशल एक गुरू के साथ रहता है और गुरू को जूट कर जाता है पुस्तकों पर कोई यकीन ना करे तो भी चलता है क्योंकि पुस्तके लिखने वाले गुरू भी हो सकते हैं और नौन गुरू भी हो सकते हैं हो सकता है उनका कोई अनुभाव ना हो लेकिन उनमें काब की शक्ति हो तो एक अच्छा सा गरंथ लिख दें एक आदमी ने पुस्तक लिखी करोणपती कैसे बने और उसकी धेरों प्रतियां बिग गई जब लोगों ने सोचा इसके लेखक से मिला जाए जिसने इस पुस्तक को लिखा है करोणपती कैसे बने उस लेखक से मिला जाए भाई उसने अपने अनुभाव से लिखा होगा तो पता पूछते पूछते जब एक घर पे गए तो चपल फटकारते हुए एक आदमी आकर द्रवजा खोला उन्होंने सोचा कि इन नौकर होगा तो उन्होंने पूछा हमें उस लेखक से मिलना है वो हाफते हो बोला हाँ बताएए मैं ही हूँ मैंने ही लिखा उन्हें कहा तुम्हारी हालत तो लखपदी की भी नहीं है उसने कहा हाँ नहीं है पर मैंने अपने अनुभाव से सीखा है तो हो सकता है कि आप करोनपती ना हो लेकिन आप करोनपती दूसरे को बनाने की कला जानते हो ऐसा संभव है आप में काब्यात्मक शक्ति है तो आप काब्य लिख सकते हैं हो सकता है उससे दूसरों को लाब हो जाए और गुरू गुरू ऐसे होते हैं कि उन्हें कोई काब्यात्मक शक्ति ना भी हो और बड़े वो सरल हो करीब भी हो सकता हो लेकर उनके साथ रहने का एक अपना सौंदर है हमारे एक साथ ही है लगभग बराबर क्यों रहे हैं तो वो घूमते रहते हैं इधर घर जाते रहते हैं मैंने एक दफ़े उनसे कहा कि आप अपने गुरू जी के साथ क्यों नहीं रहत हैं उन्होंने कहा हमारे गुरू अपने को गुरू मानते ही नहीं है उनके साथ रहना बहुत कठीन है और वो कपड़ा नहीं धुलवाते हैं खाना नहीं बनवाते हैं सब काम अपने से कर लेते हैं कि किसी से मिलने जाना हो 15 16 18 20 किलो मिटर भी तो पैदल चले जाएंगे मिल लेंगे बात कर लेंगे मिल करके चले आएंगे बस और गाड़ी को हाथ नहीं देंगे वो कभी किसी से कुछ चाहते ही नहीं है उन्होंने कहा ऐसे आदमी के साथ रहना बड़ा मुश्किल है वो कुछ चाहता ही नहीं है समय से जा जा करके मिल करता हूं रहने ही पाता हूं कि रह नहीं सकत हूं ही मेरी कम जोरी है है इसलिए पुस्तक से ज्ञान लेना असान है बजाए की गुरू के कि गुरु जीवित है वो अपने अनुसार तुम्हें ढालेगा और पुस्तक से ये सुविधा है कि जैसे चाहो वैसे अपने को ढाल लो पुस्तक कुछ बोलेगी नहीं गुरु का जो साथ किया जाता है वो सिर्फ इसलिए किया जाता है कि गुरु जी जिस तरीके से आप अपना जीवन जी पाए सरलता से आसानी से वैसा ही जीवन हम जी सकें सिर्फ इसलिए गुरु के पास जाए जाता है और पुस्तकों से इतना नहीं मिल पाता है कबीर सहब के पास कोई जी जियाशू गया हो और उसने देखा हो कि इनके साथ रहना अच्छा है इन से में कुछ सीख सकेंगे लेकिन मन मन तो एक ही रास्ता जानता है मन तो एक ही तरीके से जीता है और साहब ने तुरैंट परक्छ लिया होगा तुरंट समझ लिया होगा उन्होंने तो उन्होंने कहा होगा कि मैं चितवत हूँ तो ही को मैं तुम्हारी तरफ देख रहा हूँ मैं सोचता हूँ तुम कुछ अपने आपको समार लो कुछ अपने आपको बना लो और तु चितवत कचु और तुम्हारा मन कहीं बाहर की तरफ लगा हुआ है ऐसा चित जो दोचित्ता पन हो जिस चित में दोचित्ता पन हो उस चित से कोई काम नहीं हो सकेगा ना संसार का काम हो सकेगा पूरी तरीके से और ना अध्यात्मित्ता का काम हो सकेगा अगर कोई किसी यात्रा पर निकलता हो तो वो कहीं ने कहीं जरूर पहुँचेगा लेकिन अगर कोई यात्रा पर ना निकले सिर्फ गोल गोल घूमे तो कहां पहुचेगा, कहां तक जा पाएगा नहीं जा पाएगा हम सब कुछ अपने मन का चाहते हैं मन का गुरू मिल जाए, मन की चीजे मिल जाए, मन की पुस्तके मिल जाए और हम अपनी मरजी से जी सकें बस आदमी की एक जिद होती है आदमी अपनी जिद में जीता है बस जो जो उसके सहयोगी बनते जाएंगे उनके साथ वो रहता जाएगा जहां जहां से उसको लगएगा, कि सहयोग नहीं मिल रहा वहाँ वहाँ से वो अपने आपको हटाता जाएगा, अलग करता जाएगा पुस्तक हो, गुरु हो, परंपरा हो, कुछ भी बहुत दूर तक काम नहीं आता है खलिद जिबरान की एक कहानी है कि एक आदमी के मन में, वो बचपन से एक नाम सुनता रहता था पवित्र नगरी का, एक ऐसा नगर है, जो बहुत पवित्र है वो बचपन से एक नाम सुनता था, तो एक दफे वो, सोचा कि मुशे जाना चाहिए उसना तयारी की, कुछ पुस्तकों में पढ़ा, कि वो जगह कहाँ पर है और वो पवित्र नगर के लिए निकल पढ़ा कई दिनों की यात्रा के बाद, थका हारा, वो एक नगर में पहुँचा जहां पर बोर्ड में लिखा हुआ था, होली सिटी पवित्र नगरी, रात में पहुँचा था सुबह हवय, लोगों से मिला, सभा में गया जाकर उसने देखा, कि यहां तो जो भी दिखते हैं उनकी दाइं आख नहीं है, और उनके दाइं पैर नहीं है, जिनको देखता, उनकी दाइं आख बुझी हुई है और दाइं पैर नहीं, तो उसने बड़े बुड़ों से बात किया, उसने कहा, क्या आपके शहर में जो भी पैदा होता है, उसकी दाइं आख और दाइं पैर नहीं होते? बुड़ों ने कहा, तुमने भी बच्चों को नहीं देखा हमारे हां? छोटे बच्चों को नहीं देखा? छोटे बच्चे जब जनम लेते हैं, तब उनके दाइं आख भी होती है, और दाइं पैर भी होता है, लेकिन बड़े, बड़ों की तो दाइं आख नहीं और बाया पैर नहीं, तुर्होंने एक पुस्तक खोली, उसमें लेखा था, अगर तुम्हारे दाइं आख कुछ गलत काम को देखे, गलत द्रश को देखे, इससे अच्छा है कि तुम्हारे आख गलत द्रश को देखे, औ कम से कम तुम्हारे शरीर तो बचा रहेगा, तो हम क्या करते हैं, बच्चे की आख निकाल देते हैं, जब वो 11-12 साल के होते हैं तो हम उनकी आखे निकाल, उसमें का पैर, उन्होंने फिर पुस्तक खोली, उसमें लिखा था, अगर तुम्हारा दाया पैर गलत रास्ते पर जाए, तो दाया पैर तुम काड़ करके डाल दो, अच्छा है कि तुम्हारा बागी शरीर तो कम से कम नरक में नहीं जाएगा, तुम नहीं जानते हो, यह पवित्र नगरी है, हम धरम शास्तर क्या उनुसार पर जीते हैं, और तब सब उसकी तरफ, उसका शरीर की तरफ देखने लगे, क्योंकि उसकी दाई आँग भी थी और उसका दाया पैर भी था, उन्होंने कहा, तुम कब पवित्र होगे, यह तुम्हारी आँख है, यह तुम्हारे पैर है, यह तुम्हारे गलत रास्ते का संकेत करती है, त तुम कब धार्मिक होगे हमारे जैसे, अभी तुम थोड़ा अजूबे से लग रहे हो, उसने कहा मुझे थोड़ा सा उसर दो, और जब रात में सब सो गए, तो वहां से निकल भागा, उसने कहा, मैं भले पवित्र जीवन न जी पहूं तुम्हारे अनुसार का, मेरी आंख पुरक्षित रहें, मैं कहीं भी जी लूँगा, और अगर इस पवित्र नगरी में रहना होगा, तब तुम्हों को खो देना पड़ेगा, शास्त्रों का भरोसा नहीं किया जा सकता है, शास्त्रों में बहुत सारे डिस्क्रिमिनेशन होते हैं, कोई शास्त्र किसी की प्रसंसा करेगा, कोई शास्त्र किसी की निंदा करेगा, और शास्त्रों की सबसे बड़ी कमी ये है, कि एक शास्त्र में जो बात लिख दी जाती है, शास्त्र अपने आप उसको नहीं काट सकता अपने आप ही शास्त्र अपने को संसोधित नहीं कर सकता कौन संसोधित करेगा जो गुरु है जो अग्वा है जो ज्यानी है जो समझदार है जो विवेगवान है वही पुस्तक की बात को सही करेगा वही पुस्तक की बात वो गलत भी कहता है तो कोई पुस्तक के अधार पर जीए तो कहां तक जी पाएगा लेकिन जब एक गुरू के साथ जीते हैं तब एक एक दूसरी दुनिया होती है और कहीं कोई कबीर जैसा गुरू मिल जाए तब तो बड़ी अधिभूत बात है लेकिन फिर भी ऐसे गुरू के साथ रहते हुए भी साधक का मन और साधक का चित संसार की तरफ भागता है कबीर तो ऐसे गुरू हुए हैं जिन्होंने कभी नहीं चाहा होगा कि मेरे साथ कोई भीड रहे एक आदमी रहे परियाप्त है लेकिन वो उन्हीं के जैसा हो मुझे नहीं लगता है कि जब साहिब ने काशी छोड़ करके मगहर जाना सुविकारा होगा तो उनके साथ बहुत लोग गय होंगे ऐसा नहीं हुआ होगा कोई एक दो ही गय हो उनके साथ गय होंगे ऐसा नहीं कहीं लिखा मिलता है कि कबीर जब गय है तो उनके साथ बहुत से लोग गय है नहीं लिखा मिलता लाओजे जब नब्बे बरस की उमर में अपना शहर छोड़ करके गय है तो भी एकदम अकेले ही गय है यह जो अध्यात्म का रास्ता है यह रास्ता अकेले चलने का रास्ता है और अपनी आँखों से देख करके चलने का रास्ता है यह भीड़ वाला रास्ता है नहीं किसी की पूजा उपासना करना कीर्थन करना यह सब कुछ बहुत सहज है सुविधा जनक है और सरल है लेकिन अपनी आँखों से देख करके जीवन जीना बहुत मुश्किल है गुरू के साथ जीवित गुरू के साथ रह करके उनके अनुसार जीपाना वो भी मुश्किल होता है वो गुरू भले कबीर जैसा क्यों नहों एक मैं छोटी सी कहानी कह दूँ और खतम करूँ एक बार एक आदमी चर्च में दरवाजा खट खट आया तो इसाई पादरी भीतर था उसने दरवाजा खोला देखा एक आदमी जिसके दोनों हथेलियों से खून बह रहा है गाट से खून बह रहा है मुर्जाया है जवान है भी वो उसके बाल बिखरे बिखरे से हैं वो जहांकता है दरवाजे से इसाई पादरी अच्छा खासा हस्ट पुस्ट मोटा तगड़ा कैसे आना हुआ कौन हो उस आदमी ने कहा मुझे नहीं पहचानते पहचानो मुझे उसने में चश्मा ठीक किया और देखा उसकी हथेलियों में जैसे किसी ने कील गार रखी रही हो पैरों में कील गार रखी थी घाव ताजे थे पादरी ने कहा तुम इसा मसी तो नहीं हो तुम इसा तो नहीं हो उसा अगनत्युक ने कहा तुम ने सही पहचाना मैं वही हूँ सूली से उतर करके सिधे चला रहा हूं तुम्हारे पास तुमको बचाने के लिए तुमको समझाने के लिए कि तुम क्या नाटक कर रखे हो मेरे नाम पर इसाई पादरी ने कहा वह चोका वह पुरोहित था धंधा करता था उसने कहा चुप चाप चले जाओ क्रॉस पर चढ़ जाओ नहीं तो ठीक नहीं होगा हम जो कर रहे हैं वो हमें करने दो हम तुम्हारे नहीं चलते हम अपने परंपरा के अनुसार चलते हैं तुम वहीं टंग जाओ दिवार पर अच्छे लगते हो आपने देखा है जब गुरु जिंदा रहता है तो ज्याद़ जगा घेड़ते हैं और जब चले जाते हैं तब तब एक बाई एक की जा घेरते हैं बस कहीं भी लगा दो वहां से वो कोई मना ही नहीं करेंगे मुस्कुराते ही रहेंगे तुम चाहे जो कुछ करो चाहे जैसे जीओ मैने समझता कि साहब जब गए होंगे उनके साथ बहुत लोग रहे होंगे अकेले की ही आतरा है अध्यातमें और जब कोई किसी को समझाना बचाना चाहता है नहीं भीतर मैंने कहना आदमी की बहुत जिद होती है आदमी अपने जिद्द से जीता है बस भले कहीं पड़ा रहे भले उसका जीवन कैसे भी चला जाए लेकिन वो अपने जिद्द के अनुसार जीता है ना गुरू के अनुसार जीता है और ना सदवचनों के अनुसार जीता है लेकिन आदमी की यही खुबसूर्ती भी है आदमी की यही अच्छाई भी है कि कोई भी सीमा आदमी के लिए अंतिम सीमा नहीं है सास्त्रों में तो लिखा है समुन्दर पार मत करना सास्त्रों में तो लिखा है अपना नगर छोड़ करके मत जाना नाविक समुंदर पार कर जाते हैं वज्ञानिक रॉकेट से पृतिवी पार कर जाते हैं ये क्या है इसको समझते हैं क्या है ये सिर्फ और सिर्फ आदमी की जिद्ध है कुछ और कर जाने की, कुछ और पाने की इसमें दोनों चीजे छिपी है नकरातमक्ता भी है और सकरातमक्ता भी है बुद्ध एक बार प्रोचन कर रहे थे उन्होंने कुछ बोला तो लोग बीश सभा में खड़े हो गए ब्राम्मिन थे बीस सभा में खड़े हो गए उन्होंने कहा आप जो कहते हैं ये तो शास्त्रों के विरोध में है ये तो शास्त्रों में नहीं है बुद्धे ने कहा अपने शास्त्रों में लिख लो मैं जो कहता हूँ तुम्हारे शास्त्रों में नहीं है अपने सास्त्रों में उसको नोट कर लो सास्त्रों के बिरोध में कहा सास्त्रों में जो नहीं है वो कहा बुद्ध ने कह यह तुम संसोधित कर लो कुछ ऐसा मैं कहता हूँ जो सास्त्रों के बिरोध में है तो तुम सास्त्रों को काट दो सुधार कर लो ये हिम्मत आदमी में ही हो सकती है देवताओं में भी नहीं होती है देवताओं में भी नहीं होती है देवता तो बिचारे बस विलासी राजा जैसे होते है बहुत ग्रंथों में लिखा है कि बुद्ध जब प्रोचन करते हैं तो देवता किनारे आगर के सुनते हैं हाथ जोड़ करके एक बार कुछ ऐसा हुआ कि बुद्ध प्रोचन करके उठने लगे अपनी जोपड़ी से गंधकूटी से तो उन्होंने देखा दरवाजे के बगल में हाथ जोड़े भैभीत खड़ा है एक युवक उन्होंने पूछ तो सत्संक के टाइम पूरा हो गया अब तुम कल हा ना उसने कहा मैंने दर्शन कर लूँ आपके देवताओं में भी हिम्मत ने ये तो धरम सास्त्रों के खूबी है कि आदमी को उन्होंने विवेक का बल दिया है देवताओं में विवेक का बल नहीं है तो वो चाहे बुद्ध हों और वो चाहे कबीर हों इन लोगों का सच में बहुत उपकार है बर्टिन रसल एक बड़े दार्शनिक हुए है योरोप में आक्सफोर्ड युनिवस्टी में मैथ्स पढ़ाते थे और फिलोसफी के प्रोफेसर थे उनको 1960s में नोबल पुरुस कार दिया गया था लेखन के लिए 98 साल की उमर में वो मरे हैं बहुत विचारवान आदमी थे उन्होंने लिखा है एक जगह अपनी आत्म कथा में कि मैं इसाई हूं और बच्पन से मैं इसा मसीह की फोटो देखा करता हूं अपने घरों में भी और चर्च में भी एक बार मै दूसरी जगह गया वहां मैंने एक आदमी का फोटो देखा चित्र देखा वो एकदम शान्थ एकदम नीरव आखे बन और पेड़ के नीचे बैठा है उसके हाथों में थोड़ा सा उसकी एक उंगली उसके अंगुठे को छूती है और वो एकदम शान्थ बैठा है मैंने प मैंने पूछा ये कौन है बताया ये बुद्ध है कौन बुद्ध ये भारत का एक साधू है और ये वहीं के है उन्होंने लिखा है इसा मसीह का चित्र तो में भय पैदा करता था एक आदमी को अपने टांग दिया है दिवार पे उसके हाथों में कीले गाड़ दी है खून रिस रहा है तो मैं देख करके बचपने में डर जाता था लेकिन जब मैंने पहली बार बुद्ध को देखा उनका चेहरा देखा सौमता देखी तो मेरा मन आकरशित हो गया फिर मै ने उनको जाना और उन्हों अपने जीवान के अंत में ये लिखा कि बुद्ध के सामने इसा मसी कहीं नहीं ठहरते करुणा प्रेम भाईचारे की जो मिसाल बुद्ध में मिलती है वैसी तो इसा में नहीं है उन्होंने लिखा बौध दुनिया से इसलिए मिड़ गए क्यों जैंकि वह अहिंसक थे इसाइी दुनिया में इसलिए चाग एक यृशाई हिंसक थे बटन रसल ने लिखा इसाई दुनिया में चाग है क्योंकि अंग्रेशज जहां गए वहां वह तलवार लेकर के गए तो उन्होंने अपने धर्म का प्रचार किया जो इसाई बन जाएगा उसको छोड़ दिया जाएगा जो इसाई नहीं बनेगा उसे मार दिया जाएगा बुद्ध के अनुगामी बुद्ध के अनुवियाई तलवार नहीं उठा पाए इसलिए उन्हें हिंदुस्तान छोड़ना पड़ गया यह उन्होंने लिखा उन्होंने कहा इसमें बुद्ध की कोई हानी नहीं है उनका बड़ा पन है क्यों उनके सिस्चों ने तलवार नहीं उठाई भले वो हिंदुस्तान से बाहर हो गए जब कोई मकान बनता है तो मकान का बुर्ज दिखता है मकान की सबसे उचरी उपरी मंजिल दिखती है उसकी नियों में जो इंटे लगे हुए हैं पत्थर लगे हुए हैं वो नहीं दिखते हैं लेकिन अगर उन पत्थरों को हटा दें तो बुर्ज ठह जाएगा वो मंजिल ठह जाएगी हिंदोस्तान की जो संस्कृती रही है यहां की जो सब्भता रही है उसमें बहुत लोगों की इंटे लगी हुई है अंदाजा है हम वाटसअप के जमाने के लोग हैं कोई अंदाजा नहीं है हम वो पढ़ते हैं जो हमारी सरकार या हमारे निठल लेकर पत्रकार सुनाते हैं बताते हैं उतना ही हम जानते हैं इस देश को बनाने में मैं आपसे बताऊं बहुत से रास्ट ऐसे हैं जो हिंदुस्तान के जितने पुराने हैं उनकी सब बताएं मिट गई क्यों उन लोगों ने तलवार उठा लिया और मिट गए हिंदुस्तान में क्या हुआ तलवार ने उठाया जब कोई आया उसको गले लगाया उन्होंने और कुछ दिनों में वो अपना भूल गए लोग पूछते हैं मुसल्मान कैसे रगए हिंदुस्तान में मुसल्मान हिंदुस्तान में इसलिए रह गए कि हिंदुस्तान ने उनको अपना लिया था तो जब वो लूटने तो आए थे लेकिन फिर लूट का हिस्सा कहीं बाहर नहीं गया फिर यहीं क्यों हो गए यह कहीं और नहीं देखने में आता है यह सिर्फ इसी देश में को देखने को आता है यह जो हम कहते हैं कि हिंदूओं का है हिंदूस्तान यह हिंदूओं का हिंदूस्तान हम आज कहते हैं इसकी अगर आप इंटेओं को देखेंगे तो जैसी इसकी नियों है उस नियों में सबका सबका सबकी हिस्थेदारी है यह देश कोई अभी नहीं बन गया बुद्ध मैं याशर करता हूँ कि कबीर सहब के समय में मुसलमान जस्ट आए ही थे लेकिन कबीर सहब ने कभी यह नहीं कहा कि तुरकों को भगाना या तुरकों को मलेच का नहीं कहा जब समझाया तो हिंदों को भी समझाया और तुरकों को भी समझाया सबको समझाया यह नहीं बटवारा किया कि तुरकों तो बाहरी इनको भगाओ ये देश बहुत खुबसूरत तरीके से बना था बुद्ध जैसे लोग, कबीर जैसे लोग इन लोगों के साथ चलने के लिए बहुत बूता चाहिए होता है कमजोर नसों का आदमी नहीं चल सकता इनके साथ हमारे एक संत हैं सब्तर साल के हो गए है और सच ज्यादा है सडक पर टेंपो छोड़ते हैं, स्टेशन से आते हैं टेंपो छोड़ते हैं और एक जोला इधर लटकाते हैं एक जोला इधर लटकाते हैं और चपल गिसिटते हुए चले आते हैं कई बारास्ते मिलते हैं मैं कहता हूँ साहिब एक आटो कर लिया करो सड़क से यहां तक आते हो कम सकम आराम हो जाएगा इतना कहा साधू के पास है ओग कहते है इतना साधू के पास नहीं मैंने एक बार कहा एक चेला रख लिए साहब कम सकम वो आपका समान टांग लेगा आप तो खाली हाथ हाओगे तो कहें चेला तो और दिक्कत है वो तो कहें कि गाड़ी में चलो वो तो कहें कि गाड़ी में चलो अभी तो कोई कहने वाला नहीं है समान लाता हूँ चलाता हूँ कहीं यादा भारी हो तो थोड़ी दे रूख लेता हूँ फिर आजाता हूँ चेला तो मानेगा ही नहीं एक दम सही कहा उन्होंने चेला तो कहा गुरुजी यह जोला पगड़ो मैं तो आट से चलता हूं मेरे बास किराया है अपने लिए यह जो बुद्ध और कबीर जैसे लोग हुए यह बहुत साहसी लोग थे बड़े हिम्मती लोग थे हम कई बार उत उतनी हिम्मत नहीं दिखा पाते हैं उतना नहीं सोच पाते हैं इसलिए हम वहां से हट जाते हैं अलग हो जाते हैं वैचारिक होने में बड़ी हिम्मत चाहिए साहिड लुद्यानमीन एक जगह लिखा है धूल भरे रस्तों पर चलने की मेरी आदत नहीं गलत बातों को सुन कर लूँ चुप रहूं जानता हूं इसमें फाइदा बहुत है लेकिन ऐसी मेरी नियत नहीं कबीर जैसे लोगों के साथ चलना यह बहुत हिम्मत की बात होती है हम नहीं चल पाते हैं तो हम फिर पंथ है कबीर ने बीजग लिखा कबीर पंधियों का एक बड़ा समोधा बीज जी पुष्थक है उसकी चर्चा करता है उसकी भासा मात्र 200 वरसों की है कबीर साहब की भासा 600 वरस पुरानी है देखते ही समझ में आई जाएगा लेकिन बीजग की चर्चा नहीं करते हैं क्यों क्योंकि बीजग को पढ़ने के लिए और पचाने के लिए बहुत ताक अच् उसमें दुकान चलती है उसमें जीवन सहज है बहुत ग्यान लेकर के क्या करोगे बहुत ग्यान पाकर के क्या करोगे उसमें आराम नहीं है उसमें सुख सुवधा नहीं है तो ऐसा ग्यान क्या करोगे ग्यान वोलो जिसमें जीवन असानी से कटे इसली लोगों ने कबीर को भी मोड़ दिया, सहेब ने अपने समय में ही अपने साथी को कभी कहा था, कि तुम अपने चित में दुनियादारी भरे हुए हो, रागरंग भरे हुए हो, मेरी बातें तुम पे कैसे असर करेंगी, ये बातें हर समय में हर काल में, एक सच्चे गुरु ने एक अपने सिस्व को कहा होगा और ये समस्या तब भी थी ये समस्या आज भी जायज है कुछ थोड़ी बातें मैं कह सका अपनी बात को इहीं पर विराम देता हूँ बोलिए सद्गुरु देव की जय